नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आई हूँ देवगुरु बृहस्पति का कुंभ राशि में प्रवेश और उसका प्रभाव मकर लगन व मिथुन राशि के जातकों पर। अगर आपका मकर लगन व मिथुन राशि है तो देवगुरु बृहस्पति जो 6 अप्रैल 2021 से कुंभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, उनका प्रभाव आपके ऊपर कैसा रहेगा, आपको क्या रिजल्ट मिलेंगे, क्या परिणाम होगा, इसका इस वीडियो में हम विचार करेंगे। 20 नवंबर 2020 से देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में चल रहे थे। अब वो 6 अप्रैल 2021 को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और वहां पर 13 सितंबर 2021 तक रहेंगे। उसके बाद वो दोबारा 14 सितंबर को मकर राशि में लौटेंगे और वहां पर 18 नवंबर तक रहेंगे और उसके बाद दोबारा 19 नवंबर 2021 को कुंभ राशि में प्रवेश करके अप्रैल 2022 तक कुंभ राशि में रहेंगे। गुरु के कुंभ राशि में भ्रमण का प्रभाव मकर लगन व मिथुन राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा? मकर लगन का अर्थ यह है कि आपकी ये कुंडली है और जो पहला पहला भाव है जिसको लगन कहते हैं, वहां पर दस नंबर का अंक लिखा हुआ है, तो आपका मकर लगन है। और आपकी कुंडली में चंद्रमा जो है छठे भाव में बैठा है तीन नंबर की राशि में, तो इसका अर्थ है कि आपकी मिथुन राशि है। यानी मकर लगन और मिथुन राशि के जातक, यानी चंद्रमा छठे भाव में और लगन में दस नंबर का अंक, तो आपका मकर लगन व मिथुन राशि बनती है। आपके लिए गुरु का कुंभ राशि में गोचर कैसा रहेगा? अब अगर हम आपकी बात करें तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पीछे से कि मेरा ये मानना है कि अगर आपका मकर लगन व मिथुन राशि का गोचर है, मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है, तो ये मानना पड़ेगा कि पिछले दो साल से आप काफ़ी अधिक प्रॉब्लम में जूझ रहे थे और वो प्रॉब्लम आपकी शुरू हो गई थी पाँच नवंबर 2019 से। पाँच नवंबर 2019 को देवगुरु बृहस्पति जो है बारहवें हो गए थे, जबकि यहाँ से मिथुन राशि से थोड़े से पॉजिटिव थे, पर तब भी क्योंकि बाधा स्थान का स्वामी था, बाधा स्थान पर भ्रमण कर रहा था, क्योंकि गुरु जो है यहाँ पर सप्तम भाव के स्वामी होते हैं और सप्तम भाव का स्वामी बाधा स्थान का स्वामी होता है, तो गुरु यहाँ पर काम को आपके उतनी गति से नहीं कर रहे थे, क्योंकि उस समय क्या है शनि की भी स्थिति यहाँ पे बनी हुई थी, शनि और गुरु दोनों यहाँ पर थे, तो आपको काम में कुछ कुछ बाधाएं आनी शुरू हो गई थी जब देवगुरु बृहस्पति आपके लगन से बारहवें चल रहे थे। उसके बाद तो स्थिति और बिगड़ गई जब देवगुरु बृहस्पति आपके लगन पर आए, पर उसके बाद देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम में चले गए बीस नवंबर 2020 से। तो इस तरीके से देखा जाए तो पिछले एक डेढ़ साल से मकर लगन और मिथुन राशि के जातकों के लिए काफी नेगेटिविटी चल रही थी, लेकिन अब दो साल के बाद अब एक ऐसा अच्छा, अच्छा समय आया है कि जब आपका, अगर हम मिथुन मकर लगन से बात करें या मिथुन राशि से बात करें, दोनों से ही गुरु का गोचर पॉजिटिव आ गया। देखिए गुरु पॉजिटिव गोचर होता है दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का, और गुरु यहाँ पर मकर लगन से दूसरे भाव में चल रहे हैं। और मिथुन राशि से पॉजिटिव गोचर होता है दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का, और यहाँ गुरु भाग्य भाव में आ गए। यानी गुरु का भाग्य भाव में आना या गुरु का दूसरे भाव में आना, ये इस बात का संकेत दे रहा है कि मकर लगन और मिथुन राशि के लिए डेढ़ दो साल के बाद एक ऐसा गोचर आया है कि जब उनके कैरियर को, जो कि रुका हुआ था, कई तरह की मुसीबतें उनके कैरियर में आ रही थी, उसको एक तरीके से नया बूस्ट मिल जाएगा, एक संजीवनी मिल जाएगी।
क्योंकि अभी तक तो क्या था कि 5 नवंबर 2019 से कुछ ना कुछ समस्याओं का सामना आपको करना पड़ रहा था। कार्यस्थल पर बिल्कुल असुरक्षा का माहौल था आपका, आपको लगता था जॉब छूट जाएगी, मुझे दूसरी जॉब मिलेगी कि नहीं मिलेगी, क्या होगा। और वो स्थिति जो है 20 नवंबर 2020 के बाद तो और बढ़ गई थी, क्योंकि यहाँ पे क्या था, गुरु तो मकर में यहाँ पे गोचर कर रहे थे। अब गुरु जब लगन पे गोचर करता है, उसकी दृष्टि पंचम और नवम भाव पर होती है, तो जातक की कोशिश ये रहती है कि मैं किसी तरह जॉब बदल लूं। लेकिन यहाँ पर गुरु लगन पर था और यहाँ पे गुरु अष्टम में था, तो आपको ऑप्शन नहीं मिल रहे थे जॉब बदलने के। लेकिन अब आपके कैरियर से छुटी हुई प्रॉब्लम, जितनी भी प्रॉब्लम थी वो सब खत्म होंगी और आपके कैरियर के लिए बढ़िया समय है। आप अगर लंबे समय से पिछले डेढ़ दो साल से जॉब बदलना चाहते थे, आपको जॉब नई जॉब में बदल सकते हैं। आपके पास जॉब नहीं थी, आपको जॉब मिल सकती है। आप अपने प्रमोशन के लिए प्रयासरत थे, प्रमोशन हो सकती है। रीजन, देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि दशम भाव पर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दशम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि। और जो हमारे पूर्व जन्मों का भाव होता है, पुण्य भाव, उसमें देवगुरु बृहस्पति का आगमन, भाग्य भाव पर गुरु का आगमन जो चल रहा है वो आपके कामों में बहुत अधिक सफलता देगा। गुरु भाग्य भाव में चल रहे हैं, अब आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। पहले आपका सप्तमेश अष्टम में था, जिसके कारण दाम्पत्य जीवन में प्रॉब्लम थी, जीवन साथी से कोई विवाद हो जाता था, कईयों के मेरे ने देखा कि उनके तलाक वगैरह के केसेस हो गए, लेकिन अब आपको इस चीज में राहत मिलेगी। साथ ही अगर जीवन साथी के स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम चल रही थी, वो स्वास्थ्य की प्रॉब्लम दूर होगी। आप अगर प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, तो इस गोचर में आपकी गवर्नमेंट जॉब लग सकती है। आप संतान प्लान करना चाहते हैं तो संतान प्लान कर सकते हैं। गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर है, संतान का सुख मिल सकता है। गुरु धन भाव पर बैठे हैं, तो आपके घर में धन संपत्ति में वृद्धि होगी, आपके सामने धन आने के नए मार्ग खुलेंगे। गुरु की दृष्टि छठे भाव पर भी है। अगर आपके कोई कोर्ट केसेस वगैरह के बारे में आता है जिसमें आपको प्रॉब्लम चल रही थी, क्योंकि गुरु यहाँ पर अष्टम में चले थे और पहले गुरु यहाँ पर द्वादश में भी चले थे, तो कोर्ट केसेस में आपको राहत मिलेगी। लंबे समय से कोई आपका लोन था, कोई ऋणों का चुकारा आप कर सकते हैं। गुरु की दृष्टि छठे भाव पर है, एक दो तीन चार पांच, शत्रु आपसे पराजित होंगे। तो ओवरऑल अगर माने, अगर आपका मकर लग्न व मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है, तो शायद 6 अप्रैल 2021 से आपके लिए वो समय आ रहा है जिसका आपका लंबे समय से इंतजार था। अगर आप अपनी जिंदगी में कुछ बहुत लंबे समय से कोई चीज़ प्लान करना चाहते थे, अब आपके पास वो समय आ गया है। आप अपने व्यापार में नए काम शुरू कर सकते हैं, कैरियर में कोई नया डिसीजन ले सकते हैं, उसके लिए समय बहुत अच्छा है। अब आपका जो कार्यस्थल है उसमें आपका जो असुरक्षा का माहौल था, टेंशन रहती थी, जॉब चलेगी या नहीं चलेगी, वो माहौल आपका खत्म होगा। कामों में आ रही बाधाएं व मुश्किलें दूर होंगी। अब आपको कार्यस्थल पर जॉब सेटिस्फेक्शन मिलेगी, उच्च अधिकारी से प्रशंसा और काम में आत्मसंतुष्टि। आपका वापस गए, लौटा हुआ, गिरा हुआ मान सम्मान व प्रतिष्ठा में पुनः वृद्धि होगी। और लगातार दो, एक दो, डेढ़ दो वर्ष से जो आप संघर्ष कर रहे थे, उस वर्ष, उस प्रकार के संघर्ष में आपको राहत मिलेगी। और अभी तक गुरु और शनि, क्योंकि शनि तो आपके नेगेटिव अभी भी चल रहे हैं, क्योंकि शनि आपके अभी इस समय लगन पर चल रहे हैं और यहाँ शनि अष्टम में चल रहे हैं, शनि की ढैया चल रही है, जिसके कारण गुरु और शनि दोनों नेगेटिव हो रखे थे। उसके कारण जीवन में बहुत अधिक नेगेटिव आ रखी, नेगेटिविटी आ रखी थी, कई लोगों को डिप्रेशन वगैरह हो रखा था, लेकिन अब वो नेगेटिविटी काफी कम होगी। इसलिए मैंने लिखा है कि अगर आपका मकर लगन और मिथुन राशि है तो आपको कम से कम सेवेंटी परसेंट रिजल्ट अच्छे मिलेंगे और आपकी सोच जो है सकारात्मक होगी, आप सही ढंग से सोचेंगे। अगर आपका मकर लगन मिथुन राशि है और आप अपने विवाह, विवाह के लिए प्रयासरत थे तो आपके विवाह की भी संभावना बन सकती है, क्योंकि आगे चलकर कुंभ राशि में गुरु जो है वक्री होंगे तो वो लगन से दोबारा इफेक्ट देंगे, तो आपके और सामने से ये शनि भी जो है मकर राशि में वक्री होंगे तो वो सप्तम भाव में आ जाएंगे, तो आपके विवाह की पूरी संभावना बनती है। तो दर्शकों, ये वीडियो था जो मैंने बताने की कोशिश की। अगर मकर लगन और मिथुन राशि जो पिछले डेढ़ दो साल से संघर्ष कर रही थी, उसके लिए देवगुरु बृहस्पति का कुंभ राशि में प्रवेश बहुत शुभ है। उनके पास अब एक ऐसा समय है कि अब अपने कैरियर में लेके काफी मुसीबतों से उनका पीछा छूटेगा। कैरियर में वो नया जीवन शुरू कर सकते हैं, जॉब बदल सकते हैं, जॉब मिल सकती है, भाग्य का साथ रहेगा, पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहेगा और कैरियर के हिसाब से भी समय अच्छा है। आपको जो टेंशन चल रही थी, काम को लेके एंग्जाइटी थी, जॉब में मन नहीं लगता था, जॉब में ऐसा लगता था कि हमारी मेहनत बिल्कुल अकारथ जा रही है, कोई हमें मेहनत का फल नहीं मिल रहा, जो हम मेहनत कर रहे हैं उसका पूरा फल नहीं मिल रहा। अब आप जो मेहनत करेंगे उसका पूरा फल मिलेगा, पर उसके साथ ही साथ ध्यान रखिए, क्योंकि मकर लगन और मिथुन राशि में शनि महाराज अष्टम में चल रहे हैं, इसलिए शनि की ढैया चल रही है। शनि का कोई ना कोई उपाय जरूर कीजिएगा जिससे आपको गुरु का फल और बढ़िया मिले। शनि के उपाय के तौर पर मंगलवार और शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करें, आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। और इसके साथ ही आप हर शनिवार को छायादान करें, अपनी तेल का छायादान करें, उसमें भी आपको फायदा होगा। और अगर आपको लगे कि इस समय इस अवधि में 6 अप्रैल 2021 से 13 सितंबर 2021 और 19 नवंबर 2021 से अप्रैल 2022 तक, जब तक गुरु कुंभ राशि में चलेंगे, आपका कोई मनवांछित काम है जिसमें आप सफलता लेना चाहते हैं, कोई आपको व्यापार है, कोई आप, आप जॉब में प्रमोशन चाहते हैं, तो आप चाहें तो सात शनिवार हनुमान जी को चोला भी चढ़ा सकते हैं। हनुमान जी को चोला चढ़ाने में जिसमें सिंदूर का और चमेली के तेल का लेप होता है और चांदी का बरक लगता है, वो आप करेंगे, उससे भी आपको फायदा होगा, उससे आपकी जो मनोवांछित इच्छा है वो आपकी पूरी होगी। तो दर्शकों, आपके लिए बहुत अच्छी खबर है कि मकर लगन और मिथुन राशि के जातकों के लिए बहुत ही राहत का समय है। और ये गोचर, ये कॉम्बिनेशन होने के कारण ये गोचर आपको सत्तर परसेंट से के लगभग आपको फायदा देगा। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ आपका कोई कॉम्बिनेशन है तो प्लीज़ लिखिएगा, मैं कोशिश करूंगी इस कॉम्बिनेशन पर वीडियो बना सकूं। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।